Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम बनाएंगे Suji ki barfi. फ्रेंड्स, Suji ki barfi बहुत ही testi बनती है और अगर आपने एक बार ये बना ली तो बार-बार बनाओगे और बाज़ार की बर्फ़ी को तो भूल ही जाओगे। तो फ्रेंड्स, चलिए फिर सूजी की testi Barfi बनाते हैं। इसके लिए मैंने कढ़ाई के अंदर तीन से चार छोटे चम्मच घी डाला है। घी को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। मैंने कढ़ाई के अंदर बारीक वाली सूजी डाली है ढाई सौ ग्राम। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी ना हो तो मिक्सी के अंदर एक दो बार चला ले और उसी से आप बर्फ़ी बनाएं, बहुत testi बनेगी। तो इस तरह से चलाते हुए मैंने इसे लो फ्लेम पे सेका है और दूसरी तरफ मैंने चाशनी बनाई है। पैन के अंदर मैंने शक्कर और आधा ग्लास पानी डाला है। मैंने जिस कप से सूजी ली थी उसी कप से मैंने शक्कर नापी है, तो ढाई सौ ग्राम से थोड़ी कम ली है और मैंने चाशनी बनाने के लिए रख दी है। और दूसरी तरफ ट्रे के अंदर मैंने घी लगा लिया है, उसे ग्रीस कर लिया है और इधर चाशनी बनने लगी है। लो फ्लेम पे सूजी की सिकाई की है, तो अच्छे से लो फ्लेम पे ही सूजी की सिकाई करनी है, ज़्यादा नहीं करनी है, बस कच्चापन हट जाए उतनी ही करनी है। इधर चाशनी भी बन चुकी है। चाशनी को एक या दो तार की नहीं बनाना है, बस चिपचिपा होने तक मैंने बनाया था। सूजी भी अच्छे से सिक चुकी है। फिर मैंने धीरे-धीरे करते हुए इसके अंदर चाशनी डाली है, एक साथ नहीं डालनी। धीरे-धीरे करके चाशनी डालने से वो उछल के बाहर नहीं आएगी, इसलिए मैंने धीरे-धीरे करके डाली है। तो आप भी इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। फिर लो फ्लेम पे मैंने लगातार इसे चलाते हुए अच्छे से थिक होने दिया है, तो ये अच्छे से थिक होने लगी है फ्रेंड्स। सूजी अच्छे से इकट्ठा होने लगी है और कढ़ाई के अंदर डो बनने लगा है। फिर मैंने इसके अंदर एक ग्लास गुनगुना दूध डाला है। दूध के अंदर मैंने थोड़ी मलाई भी ली थी, तो दोनों मिक्स में डाले हैं। अगर आपके पास मलाई ना हो तो सिर्फ दूध भी डाल सकते हैं। और अच्छे से फिर से मैंने इसे पका लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, पकने के बाद डो बनने लगा है और अच्छे से ये पक चुकी है। और फिर मैंने इसके अंदर आधा छोटा कप मिल्क पाउडर डाला है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर हो तो डालें, वरना स्किप करें। मैंने टेस्ट के लिए डाला है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से परफेक्ट ये पक चुकी है। तो मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और घी लगी हुई ट्रे के अंदर मैंने इसे निकाल लिया है और चम्मच की सहायता से दबाते हुए मैंने इसे सेट कर दिया है। ट्रे के अंदर इस तरह से मैंने सेट कर दिया है। आपके पास अगर ट्रे ना हो तो आप किसी थाली या प्लेट के अंदर भी जमा सकते हैं। तो स्पैचुला की सहायता से मैंने इसे सेट कर दिया है। अच्छे से इसे सेट करने के बाद मैंने इस पर ड्राई फ्रूट डाले हैं। तो मैंने थोड़े से किशमिश और थोड़े से मैंने काजू कतरन और थोड़े से मैंने पिस्ता कतरन डाली है। जो आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो आप वो डालें। आप चाहे तो इसे सिंपल भी रख सकते हैं। फिर मैंने स्पैचुला की सहायता से इसे अच्छे से दबा दिया है। ऊपर से थोड़ी सी मैंने गुलाब की पत्तियाँ लगाई है ताकि ये सुंदर दिखे, इसलिए लगाई है। और फिर चाकू की सहायता से मैंने आधे घंटे बाद इसे अच्छे से काट लिया है। आपको जैसा शेप पसंद हो आप वैसे काटें। फिर मैंने इस पर थोड़ा सा चांदी का वर्क लगाया है, तो अच्छे से ये सेट हो चुकी है। आपके पास चांदी का वर्क हो तो लगाएं, वरना स्किप करें। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस एक पीस को निकाला है, अच्छे से ये सेट हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप भी एक बार इसे बना के ज़रूर ट्राई करें। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much friends.